नमस्ते, Genius Mentors के इस प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत है। Genius Mentors की तरफ से आप सभी को मैं gantantra diwas की जो 26 january को मनाया जाता है उसकी शुभकामनाएं देता हूं। I wishes you all a very happy Republic Day. ये हैप्पी republic day हमने बोला, हम 26 january को हम republic day मनाते हैं, 26 january को हम अपना republic day मनाते हैं। और आज के दिन हम ये डे क्यों मनाते हैं, पहले हम इस चीज को समझते हैं। ये gantantra diwas हमारा क्यों मनाया जाता है, इस चीज को समझने की कोशिश करते हैं। republic day, जब हम इसको बोलते हैं republic day तो इसमें एक वर्ड आ जाता है रिपब्लिक। इस रिपब्लिक के वर्ड को समझे बिना हम हैप्पी republic day क्यों बोलते हैं, इस चीज का थोड़ा सा मीनिंग जो हमारा अधूरा रह जाता है। हम किसी को विश तो जरूर कर रहे हैं, मैंने आपको विश किया हैप्पी republic day या फिर gantantra diwas की शुभकामनाएं, लेकिन बिना इस चीज को समझाए कि हमने क्यों विश किया, ये थोड़ा सा अधूरा रह जाता है। ये वो हो जाता है कि हम इससे कनेक्ट नहीं हो पाते हैं कि ये republic day है क्या। तो सबसे पहले हम ये समझेंगे कि ये हम republic day क्यों मनाते हैं। republic day मनाने का एक बड़ा सीधा सा कारण जो सभी बताते हैं और जो हमने स्कूल में भी पढ़ा कि 26 january को क्या हुआ था। 26 january को हमने क्या किया, 26 january को हमने हमारा Constitution of India या फिर भारत का जो संविधान है इसको, इसको क्या किया, इसको इनेक्ट किया था। क्या किया था हमने, हमने इसको इनेक्ट किया था, यानी इसको लागू किया था। हमारे संविधान को लागू किया हमने 26 january को, और उसी दिन हमने बोला कि हम बन गए रिपब्लिक। क्यों बन गए, ऐसा क्या हो गया उस दिन कि हम रिपब्लिक बन गए, उससे पहले हम क्या थे? इन दो चीजों को बड़ा समझना जरूरी है कि उस दिन ऐसा क्या हुआ। उस दिन हमने अपने संविधान को लागू किया, और जब संविधान को हमने लागू किया तो संविधान में प्रियम्बल है, और उस प्रियम्बल में हमने लिखा हुआ है कि हम भारत को बनाते हैं क्या, सोवरेन, सोवरेन बनाएंगे, डेमोक्रेटिक बनाएंगे और रिपब्लिक बनाएंगे। ये हमने जब, जब 26 january 1950 को, कब, 26 january 1950 को जब हमने हमारा संविधान लागू किया तो हमने वहां पे वादा किया सभी देशवासियों को। क्या वादा किया कि हम हमारे देश को क्या बनाते हैं, सोवरेन बनाएंगे, डेमोक्रेटिक बनाएंगे, रिपब्लिक बनाएंगे। और इस दिन हमने बोला कि हम हमारे देश को रिपब्लिक बना रहे हैं, हमने इसको लागू कर दिया, तो हम क्या हो गए, रिपब्लिक हो गए। हम हो गए रिपब्लिक। क्यों? क्योंकि हमारा संविधान उस दिन लागू हुआ और संविधान के द्वारा हम रिपब्लिक हो गए। लेकिन इस चीज को, इस चीज को अगर हम रिपब्लिक के मीनिंग से देखें कि ये रिपब्लिक होता क्या है, तो थोड़ा सा कहीं ना कहीं हमें मिसमैच नजर आता है। क्या नजर आता है देखते हैं। पहले हम रिपब्लिक के मीनिंग को समझते हैं। रिपब्लिक का मीनिंग क्या है?
अगर हम इस रिपब्लिक के मीनिंग को समझने की कोशिश करें, थोड़ा सा हम रिपब्लिक के मीनिंग की तरफ जाते हैं और समझते हैं कि इसका मीनिंग क्या है। री प्लस पब्लिक, रिपब्लिक है री प्लस पब्लिक, पब्लिक के पास दोबारा जाना या फिर पब्लिक को दोबारा चांस देना है, दो मीनिंग है इसके। इसके दो मीनिंग हमारे निकल के आते हैं। फर्स्ट मीनिंग है कि बार बार पब्लिक के पास जाना है, बार बार पब्लिक के पास जाना है, और दूसरा बार बार पब्लिक को मौका देना है। अब ये किस लिए पब्लिक के पास जाना है और किस लिए पब्लिक को मौका देना है? रिपब्लिक का जो मतलब हमने स्कूल में पढ़ा वो ये पढ़ा कि head of the state is elected. मैं इसका सीधा सा मतलब आपको बताऊं तो रिपब्लिक का सीधा सा मतलब होता है head of state is elected. Head of the state is elected. हमारा जो हेड होगा कौन है? स्टेट, यानी कि इंडिया का जो हेड है वो प्रेसिडेंट है। प्रेसिडेंट क्या होगा? इलेक्टेड होगा। तो जब प्रेसिडेंट इलेक्टेड हो जाएगा क्या हम रिपब्लिक हो जाएंगे? बिल्कुल हो जाएंगे, क्योंकि रिपब्लिक का जो मीनिंग है वो यही है कि head of the state is elected. Head of the state is elected. इसको हम इस बात से कैसे प्रूव कर सकते हैं कि रिपब्लिक का मतलब head of the state is elected है? क्योंकि इसमें लिखा हुआ है रिपब्लिक की बार बार आपको पब्लिक के पास जाना है अपने आप को इलेक्ट करवाने के लिए। रिपब्लिक, पब्लिक के पास जाते रहो, जाते रहो, जाते रहो, हर पांच साल बाद आपको पब्लिक के पास जाना है। हमने पांच साल यहाँ पे अपना टर्म रखा, अलग अलग देश अलग अलग टर्म रख सकते हैं। हमें बार बार पब्लिक के पास जाना अपने आप को इलेक्ट कराने के लिए, हम क्या हो जाएंगे? क्या हो जाएंगे? हमारा जो हेड है वो इलेक्टेड हो जाएगा, तो उससे हम रिपब्लिक हो जाएंगे। ठीक है, ये हमने समझा कि रिपब्लिक का मीनिंग क्या होता है। इसी में एक दूसरा मीनिंग भी छुपा हुआ है। इस रिपब्लिक में एक मीनिंग और छुपा हुआ है जिसको जनरली हम अवॉइड कर देते हैं। दूसरा मीनिंग ये है कि इसी पब्लिक के पास बार बार मौका होता है, इसी पब्लिक के पास बार बार मौका है कि वो खुद भी किसी पब्लिक ऑफिस के लिए, पब्लिक ऑफिस के लिए ओपन है। पब्लिक ऑफिस जो हमारा रिपब्लिक के लिए हमेशा ओपन रहता है। जैसे प्रेसिडेंट अगर बार बार इलेक्ट हो रहा है तो हर बार पब्लिक के पास भी मौका होता है कि पब्लिक में से कोई भी जाके हमारा हेड बन सकता है। तो ओवरऑल अगर मैं देखूं, इसका मीनिंग देखूं तो क्या है, हमने सारी पावर पब्लिक को दी, हमने सारी पावर पब्लिक को दी है। और इसी पावर को, इसी पावर को दिखाने के लिए हमने हमारे संविधान के प्रियम्बल के जो शुरू के वर्ड रखे, शुरू के जो चार वर्ड रखे वो यही रखे, we the people of India, हम भारत के लोग।
हम भारत के लोग भारत को बना रहे हैं, यानी कि कौन है सुपर पावर किसके पास आई? तो पब्लिक के पास आई। तो पब्लिक के पास इलेक्ट होने के बाद अगर हम देखें हेड बनेगा और वहीं पे यही पब्लिक ऑफिस पब्लिक के लिए ओपन रहेगा। हर पांच साल बाद ये पब्लिक के लिए ओपन हो जाएगा, कोई भी पब्लिक में से जाके प्रेसिडेंट बन सकता है या किसी भी पब्लिक ऑफिस में जा सकता है। ये एक्चुअल मीनिंग है रिपब्लिक। तो हमने रिपब्लिक का मीनिंग देखा। अब रिपब्लिक से हमारा थोड़ा सा मिसमैच हो जाता है कि republic day, republic day तो मैंने बोला कॉन्स्टिट्यूशन लागू हुआ, एक तरफ मैंने बोला कि republic day वाले दिन कॉन्स्टिट्यूशन लागू हुआ 1950 में, और दूसरी तरफ मैंने बोला कि रिपब्लिक का मीनिंग होता है head of state is elected, head of state is elected. तो head of state is elected मतलब होता है रिपब्लिक का। तो republic day उस दिन क्यों मनाते हैं जिस दिन कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया लागू हुआ? तो इसका एक रीजन तो मैंने बता दिया, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में हमने लिखा, प्रियम्बल में हमने लिखा कि हम भारत को रिपब्लिक बनाते हैं, तो इसीलिए जिस दिन लागू हुआ उस दिन भारत रिपब्लिक बन गया। लेकिन इसका एक दूसरा सेंस समझिए कि रिपब्लिक का जब meaning head of the state is elected है, इससे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया लागू होने को हमने रिपब्लिक क्यों बोला? क्योंकि जिस दिन हमने हेड चुना वो ये वो वो तो ये दिन नहीं था, इलेक्टेड हेड जिस दिन चुना गया वो ये दिन नहीं था, तो हम रिपब्लिक कैसे हो गए? हम इस मीनिंग को देखें, तो इस मीनिंग को देखें तो हम रिपब्लिक कैसे हो गए। इसके लिए छोटी सी कहानी सुनते हैं। छोटी सी कहानी क्या है कि जब हम आजाद हुए, कब आजाद हुए? हम आजाद हुए 15 अगस्त 1947। जब हम आजाद हुए तो उस टाइम पे हमारा स्टेटस क्या था? उस टाइम पे हमारा स्टेटस था डोमिनियन। हम थे डोमिनियन। क्या थे? हम थे डोमिनियन। उस टाइम पे हम आजाद जरूर हुए, लेकिन हम रिपब्लिक नहीं बने। रिपब्लिक नहीं बने तो हम क्या बने? हम डोमिनियन बने, डोमिनियन बने। डोमिनियन क्या होता है? डोमिनियन होता है जहां पे पावर सारी आपके पास है, कानून आप बना सकते हो, लेकिन लेकिन हेड आपका आपका अपना नहीं होगा। हेड कौन माना जाएगा? हेड जो है ब्रिटिश मोनार्क माना जाएगा। ब्रिटिश में जो भी राजा होगा या रानी होगी वो भारत का हेड माना जाएगा। अब ये कैसे हो सकता है? भारत के लोगों का राजा कोई और कंट्री में? यही स्टेटस था डोमिनियन का, जो हमारा 26 जनवरी 1950 तक रहा। और इंडिया इंडिपेंडेंस एक्ट जो आया था, India independence act 1947, India independence act 1947 जो आया था, जिसके तहत हम आजाद हुए, इस इंडिया इंडिपेंडेंस एक्ट में साफ साफ लिखा था कि आज से, आज से यानी 15 अगस्त से क्या हो जाएगा? 15 अगस्त से भारत डोमिनियन बन जाएगा। और उसी में यह चीज भी हमने कहीं ना कहीं लिख दी कि जिस दिन भारत अपना संविधान लागू कर लेगा, जिस दिन भारत अपना संविधान लागू करेगा, उस दिन से भारत डोमिनियन रहे, नहीं रहेगा, उस दिन भारत रिपब्लिक हो जाएगा।
उस दिन भारत रिपब्लिक हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वहां क्या जो हेड है वो हेड के पद से ब्रिटिश का जो भी राजा या रानी है वो हट जाएगा, वो उस दिन सीज हो जाएगा। तो ब्रिटिश का राजा या रानी भारत के हेड के पद से जिस दिन हटा और हमने अपना हेड जिस दिन चुना उसको हमने रिपब्लिक बोला। अब ये वाला जो हेड है ये इलेक्टेड होना चाहिए, चाहे वो इनडायरेक्टली हो, लेकिन हर पांच साल में कहीं ना कहीं कोई अथॉरिटी होनी चाहिए जो इसको चेंज कर सके। अब इसके थोड़े से एक दूसरे मतलब को भी समझ लेते हैं जब हमने इतनी कहानी समझी। अब, अब हम इसके रिलेशन को समझते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया लागू होने से, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया 26 जनवरी 1950 को लागू होने से रिपब्लिक होने का क्या रिलेशन है, इसको भी समझ लेते हैं थोड़ा सा, ताकि हमें समझ में आ जाए कि 26 जनवरी को हम हैप्पी republic day क्यों बोलते हैं, इस दिन हम रिपब्लिक क्यों बनाते हैं। एक तो हमने समझा कि रिपब्लिक का मीनिंग होता है head of the state is elected, लेकिन इसका एक छोटा सा, इसके अंदर छुपा हुआ एक मीनिंग है। वो क्या मीनिंग है? जब हम बोलते हैं कि head of the state is elected, इसका क्या मीनिंग है? इसके पीछे एक छोटा सा मीनिंग है, उसको हम समझते हैं। इसके पीछे जो मीनिंग है वो ये है कि हेड भी सुप्रीम पावर नहीं है। इसके पीछे जो मीनिंग है वो ये है कि हेड भी सुप्रीम पावर नहीं है, वो अपनी मर्जी से राज नहीं कर सकता, उसके ऊपर भी कोई है। कौन है वो ऊपर? ऊपर हमारा इसके है कॉन्स्टिट्यूशन, यानी कि लॉ। हमारा जो हेड है वो इलेक्टेड है। इलेक्टेड होने का क्या मतलब है कि उसको लोगों ने ये अधिकार दिया है कि वो हमारे ऊपर शासन कर सके। लेकिन शासन किस हिसाब से करेगा? यानी कि अगर वो हेड चुना गया है तो हेड चुना गया है तो वो किससे चीज से बंध के रहेगा ताकि लोगों की वो सुनता रहे, तो वो है हमारा लॉ। और जिस दिन ये लॉ लागू होगा उस दिन इसका एक्चुअल मतलब लागू होता है। अगर हेड ऑफ द स्टेट पहले भी, मान लो, मैं आपको एक कंडीशन देता हूं कि मान लो कि ये कॉन्स्टिट्यूशन ना हो और मैं बोलूं head of the state elected है, तो क्या हम रिपब्लिक हो जाएंगे ट्रू सेंस में? ट्रू सेंस में अगर मैं पूछूं, अगर head of the state elected है और हमारे पास हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया नहीं है, तो उस केस में क्या होगा? उस केस में हम डेमोक्रेसी हो जाएंगे, है ना। हम कहेंगे कि हम डेमोक्रेसी तो हैं क्योंकि हमारा head of the state elected है, हमारा head of the state elected है, लेकिन ये हेड ऑफ द स्टेट किस दायरे में रह के काम करेगा? ये तो बोलेगा जैसे ही head of the state elect हुआ उसके बाद बोलेगा अगले इलेक्शन 50 साल बाद होंगे।
अगले इलेक्शन 50 साल बाद होंगे, यानी कि लॉ को तो इसने देखा ही नहीं, किसी चीज से बंधा हुआ नहीं, अनलिमिटेड पावर हो गई। और अनलिमिटेड पावर तो मोनार्क में होगी, जो राजा है उसके पास होती है पावर, जो चुना नहीं गया है वो अपनी मर्जी से कुछ भी कर सकता है। लेकिन जहां पे इलेक्शन है, इसका मतलब तो ये हुआ ना कि रिपब्लिक में अगर रिपब्लिक रखना है तो बार-बार आपको अपनी पावर को अप्रूव कराना पड़ेगा पब्लिक से, बार-बार आपको अपनी पावर को पब्लिक से अप्रूव कराना पड़ेगा, तभी तो आप हेड माने जाओगे। और ये बार-बार अप्रूव कराने का कहीं ना कहीं लिखा होना चाहिए, नहीं तो अगर ये अपनी मनमानी पे आ गया, मान लो इसको इलेक्ट किया गया है, ये पब्लिक से अपनी पावर को अप्रूव कराने ही नहीं गया, लेकिन इलेक्ट तो कभी किया होगा इसको, तो क्या रिपब्लिक है? नहीं। रिपब्लिक का ट्रू सेंस तब आएगा जब एक्चुअल में ये चीज फॉलो हो, ये चीज फॉलो हो कि बार-बार रिपब्लिक यानी बार-बार पब्लिक के पास जाओ अपने आप को अप्रूव कराने के लिए, बार-बार इलेक्शन के लिए जाओ। और ये बार-बार इलेक्शन के लिए तभी जाएंगे जब ये किसी न किसी लॉ के द्वारा बंधे होंगे, और वो लॉ हमारा है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, जो हमारे यहाँ का सुप्रीम लॉ है। और तो इसीलिए हम मनाते हैं किस दिन, जिस दिन ये सुप्रीम लॉ आया, जिस दिन हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया आया, यानी कि 26 जनवरी 1950 को, इसीलिए हम इस दिन हम मनाते हैं अपना republic day. जिस दिन हमारा ये लॉ, लॉ लागू हुआ, यानी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया लागू हुआ, इसीलिए हम उस दिन मनाते हैं हम republic day, क्योंकि ट्रू मीनिंग में रिपब्लिक हम उस दिन हुए, क्योंकि एक लॉ आ गया जिससे सब बंधे रहेंगे, जिसमें हमने ये लिख दिया कि बार-बार हेड ऑफ द स्टेट को इलेक्शन के लिए आना पड़ेगा, बार-बार head of the state elect होके आएगा। तो इसीलिए हम इस दिन मनाते हैं, 26 जनवरी 1950 को मनाते हैं republic day, क्योंकि ट्रू सेंस में रिपब्लिक हमारा उस दिन, उस दिन हम एक्चुअल में रिपब्लिक बने। तो आपको रिपब्लिक का भी मतलब समझ में आया और किस लिए हम 26 जनवरी को मनाते हैं ये भी समझ में आया। इसीलिए क्या होता है, इस दिन क्या हुआ, डोमिनियन स्टेटस से हम रिपब्लिक बने। डोमिनियन स्टेटस आपको समझ में आया, रिपब्लिक भी समझ में आया, और ये भी समझ में आया इस दिन हमारा हेड इलेक्ट हो गया, यानी सुपर पावर, सबसे ज्यादा पावर किसके पास आ गई, हमारे हेड के पास। इसीलिए अगर आपको ध्यान हो तो 26 जनवरी को जो परेड होती है, इसमें हम दुनिया को अपनी पावर दिखाते हैं। यहाँ पे सारे हथियार हमारे दिखाए जाते हैं, दुनिया को हम अपनी पावर दिखाने की कोशिश करते हैं 26 जनवरी की परेड में। क्यों? क्योंकि इस दिन सारी पावर हमें खुद के पास मिल गई। हमारे ऊपर से जो हेड था, ब्रिटिश मोनार्क जो हेड था, वो हट गया, अब वो पावर हमारे पास आ गई, हम भी खुद एक पावर बन गए। उसी पावर को दिखाने के लिए हम बार-बार परेड करते हैं 26 जनवरी को, और उस 26 जनवरी में अपना, अपनी पावर पूरी दुनिया को दिखाते हैं। तो आपको अब एक्चुअल मीनिंग समझ में आया कि 26 जनवरी को हम क्यों republic day मनाते हैं, इस दिन हम अपनी पावर क्यों दिखाते हैं। अब मतलब समझ में आया है, इसीलिए मैं अब फिर से आपको दोबारा से विश करता हूं हमारे Genius Mentors की तरफ से हैप्पी republic day. सभी को gantantra diwas की बहुत बहुत बधाई। Thank you. जय हिंद।